अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel all in one education. तो आज हम अपना कंटिन्यू करेंगे financial accounting. लास्ट वीडियो में हमने 7.5 क्वेश्चन सॉल्व किया था जो कि इनकम स्टेटमेंट का क्वेश्चन था, और अब हम सॉल्व करेंगे हमारा 8.1 जो कि बेसिकली हमारा चैप्टर न्यू चैप्टर है, चैप्टर बैलेंस शीट का है। तो जो पिछले हमारे सवाल थे 7.1 से 7.45 तक, वो सारे जो है मैंने आपको बोला था इनकम स्टेटमेंट जो हम बना रहे हैं इसको हमें संभाल के रखना है, क्योंकि आगे जाके ये क्वेश्चन यूज़ होंगे हमारे बैलेंस शीट में। जैसे कि आप सामने देख सकते हैं मैंने 7.1 और 8.1 दोनों को आमने सामने रखा ताकि हम दोनों को कंपेयर करते हुए बना सकें। 8.1 का बस एक लाइन का क्वेश्चन है, complete question 7.1 by drawing up a balance sheet as at 31 December 20x6। बस उसमें ये बोला है कि आपने जो इनकम स्टेटमेंट वगैरह बनाई थी, आपको trial balance दिया हुआ है, अब उसको देख के आप मुझे बैलेंस शीट बनाकर दे दें 31 दिसंबर 20x6 की। तो चलिए हम देखते हैं बैलेंस शीट का पैटर्न किस तरह होता है और बैलेंस शीट किस तरह बनती है। बैलेंस शीट बनाने के बेसिकली आपके पास दो तरीके होते हैं, आपको अलग अलग तरीके मिलेंगे। आपके जो बुक के पीछे है वो थोड़ा डिफरेंट है, मैं जो बताऊंगा वो थोड़ा डिफरेंट है, आपको जो आसान लगे आप वो अडॉप्ट कर सकते हैं। सामने आपको ये इनकम स्टेटमेंट जो हमने अपनी वीडियो 7.1 में बनाई थी, तो ये आपके सामने इनकम स्टेटमेंट दी हुई है, क्योंकि ये हमारी यूज़ होगी बैलेंस शीट में। कहाँ यूज़ होगी वो मैं आपको बताऊंगा। बैलेंस शीट का पैटर्न ये है आपके सामने। तो बैलेंस शीट बेसिकली सबसे पहले आपका वही कंपनी का नाम आता है, बैलेंस शीट आता है और उसके नीचे डेट आती है कि आप कौन से डेट की बैलेंस शीट बना रहे हैं। आपके पास दो टाइप के कॉलम्स होते हैं इसमें, एक एसेट होता है और एक लाइबिलिटीज़ और कैपिटल होता है। एक साइड पे आपके एसेट्स कैलकुलेट होते हैं, एक साइड पे आपकी लाइबिलिटीज़ और कैपिटल कैलकुलेट होते हैं। जब इन दोनों का सम निकालते हैं, एसेट्स का अलग और लाइबिलिटी और कैपिटल का अलग, तो उन दोनों का बराबर आता है। अगर वो दोनों बराबर आते हैं तो आप बोलते हैं आपके बिज़नेस में बिल्कुल कोई लॉस वगैरह नहीं है, आपका बिज़नेस बिल्कुल अप टू डेट चल रहा है और उसमें कोई नुकसान वाली बात नहीं है। आप इसी को हम बैलेंस शीट बोलते हैं। और ये हमारा आखिरी मरहला होता है हमारी अकाउंटिंग में। सारे प्रोसीजर से गुजरने के बाद, लेजर्स के बाद, जनरल एंट्रीज़ के बाद, trial balance, आपका इनकम स्टेटमेंट के बाद, ये आपका आखिरी स्टेप होता है बैलेंस शीट आपके कंपनी की। तो इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड होती हैं? अच्छा, एक पैटर्न तो ये है एसेट्स एक तरफ, लाइबिलिटीज़ और कैपिटल एक तरफ, लेकिन आपको जो दूसरा पैटर्न मिलेगा वो आपको बुक के पीछे भी दिया हुआ है। उसमें बेसिकली ऐसा है कि आप एक तरफ एसेट्स निकालते हैं, जैसे अगर आपको करंट एसेट्स दी हुई हैं तो आपको करंट लाइबिलिटीज़ भी दी हुई होंगी, तो आप करंट एसेट्स में से पहले करंट लाइबिलिटीज़ को माइनस कर देते हैं और उसके बाद फिक्स्ड एसेट में से फिक्स्ड लाइबिलिटीज़ को माइनस करते हैं और उन दोनों को ऐड करते हैं, वो एक तरफ, और कैपिटल को एक तरफ सॉल्व करते हैं, तो वो दोनों का सम एक जैसा आता है। लेकिन हमने यहाँ पे एसेट्स को अलग और लाइबिलिटीज़ और कैपिटल्स को अलग रखा है। तो मैं आपको ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा ये वाले मेथड से। आप फिर बुक के पीछे जो गिवन है, फ्रैंकफर्ट बुक जो हम फॉलो कर रहे हैं, उसके पीछे जो पैटर्न गिवन है, जब आप उसको देखेंगे तो वो आपको वो भी समझ आ जाएगा। फिर आपको जो पैटर्न ईजी लगे वो आप अडॉप्ट कर सकते हैं। मैंने सोचा वो क्वेश्चन, वो मेथड आपको बुक के पीछे दिया हुआ है, तो मैं ये वाला जो मेथड मैंने सीखा है ना, मैं आपको वो मेथड बताऊँ। तो एसेट्स में सबसे पहले हमारे पास हेडिंग जो आएगी वो आएगी करंट एसेट्स की, ठीक है। तो करंट एसेट्स की सबसे पहले आपके पास हेडिंग आ जाएगी यहाँ पर, और करंट एसेट्स के नीचे आप जो है मेंशन करेंगे आपको जो जो करंट एसेट्स दी हुई होंगी आपके trial balance वगैरह में। तो अब हम चलते हैं हमारी trial balance की तरफ। मैंने आपको बताया था ना कि जो चीज़ें इनकम स्टेटमेंट में नहीं जाती वो आपके trial balance वगैरह में यूज़ होती हैं। सेल्स, परचेज, सैलरीज वगैरह ये सारी चीज़ें आपकी इनकम स्टेटमेंट में यूज़ हो चुकी है। आपकी जो करंट एसेट्स होते हैं उसमें आपके पास बैंक शामिल होता है, कैश शामिल होता है, आपके डेप्टर्स होते हैं। तो मुझे यहाँ पर कैश इन बैंक नज़र आ रहा है 16,519। तो पहले मैं ये लिख लेता हूँ कैश इन बैंक, यानी कि मैं इनको सिंपल बैंक लिख देता हूँ, और ये कितना है 16,519। उसके बाद हमारे को क्या दिया हुआ है, कैश इन हैंड 342। तो कैश हमारे पास नोट के सूरत में भी मौजूद है, यानी कि फिज़िकल पैसों में मौजूद है 342। और हमारे जो डेप्टर्स होते हैं वो भी करंट एसेट्स में आते हैं, because debtors की वैल्यूज़ में भी चेंजेस होती रहती है कि आपको कोई उधार आपसे किसी ने लिया होता है तो वो आपको या तो वो आपको उधार देता है या तो वो आपसे और उधार लेता है, तो उसमें वैल्यूज़ में चेंजेस आती रहती हैं एक साल के अंदर अंदर। करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटीज़ वो होती हैं जिसमें 1 ईयर यानी 12 मंथ्स के अंदर चेंजेस आती रहें। तो cash in hand, cash in bank, ये सब आपके डिपार्टमेंट ऐसे हैं, इसमें एक साल में ट्रांजेक्शन होती रहती हैं। तो डेप्टर्स की वैल्यू है 26,740। तो डेप्टर्स की मैं यहाँ लिख लेता हूँ डेप्टर्स 26,740। अच्छा, यहाँ पर आपके एक एसेट और होता है, वो होता है आपका स्टॉक। जो आपका अभी स्टॉक पड़ा है, क्योंकि आपके स्टॉक में चेंजेस भी आती रहती हैं, वो तो बल्कि एक महीने में एक दिन में चेंजेस आती रहती हैं। जो आपका दिसंबर का जो स्टॉक पड़ा है वो भी आपका ऐसा एसेट है जो आपके अगले महीने यूज़ होगा। तो वो आपको दिया हुआ है 12,408।
स्टॉक, या मैं इसको यहाँ पे इन्वेंट्री लिख देता हूँ, ज़्यादातर इन्वेंट्री वर्ड यूज़ होता है, 12408। अब देखें आप नीचे अंडरलाइन मैंने इसलिए लगाई हुई है कि मेरा यहाँ पे करंट एसेट्स कंप्लीट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं trial balance में और कोई करंट एसेट नहीं दिया हुआ। सेल्स आपका इनकम स्टेटमेंट में जाता है, परचेज इनकम स्टेटमेंट में, salaries, motor expense, rent expense, insurance expense, general expense, ये सब आपके इनकम स्टेटमेंट में जा चुके हैं। प्रेमिसेस आपके होते हैं लैंड एंड प्रेमिसेस, ज़मीन वगैरह, वो आपके फिक्स्ड एसेट में आते हैं, वो भी हम बाद में लेंगे। मोटर व्हीकल्स ये भी आपके फिक्स्ड एसेट में आते हैं। डेप्टर्स हमने ले लिया, क्रेडिटर लाइबिलिटी है, कैश ले लिया, बैंक ले लिया, ड्राइंग और कैपिटल ये भी एक अलग चीज़ है। बाकी स्टॉक भी हमने ले लिया। तो सबसे पहले हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, यानी कि इसका सम निकाल लेते हैं। मैं यहाँ पे सिंपल सम का फॉर्मूला लगा दूंगा ताकि ऑटो बता दे मुझे। तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू आई है 56009। ये आपके, मैं यहाँ पे इसको कह देता हूँ टोटल करंट एसेट्स, ठीक। उसके बाद मैं हेडिंग यहाँ पे डाल देता हूँ फिक्स्ड एसेट की। अब मैं यहाँ पे फिक्स्ड एसेट्स लिखूँगा। फिक्स्ड एसेट जो 12 महीने के बाद, यानी 12 महीने तक उसमें कोई चेंजेस नहीं आती, यानी आप वो ऐसे एसेट लेते हो जो लॉन्ग टर्म के लिए हों, जैसे ज़मीन वगैरह। आप जब ज़मीनें लेके रखते हैं या फिर आप घर वगैरह लेके रखते हैं, अगर इन्वेस्टमेंट के तौर पे, आप ज़रूरी नहीं है कि एक महीने में लिया तो तीसरे महीने में बेच दिया, आप प्रॉपर्टीज़ लेके रखते हो ताकि आने वाले वक्त में उसकी वैल्यू बढ़ेगी, तो फिर आप उसको बेच के उसमें आप प्रॉफिट कमा सकते हो। तो ये आपके फिक्स्ड एसेट्स में आते हैं जो कि 12 महीने से ऊपर हो जाता है आपके पास उस सामान को रखे हुए। गोल्ड भी आपका फिक्स्ड एसेट में आएगा एक तरीके से। तो फिक्स्ड एसेट हमारे पास कौन से दिए हुए हैं, प्रेमिसेस दिया हुआ था सबसे पहले, तो मैं यहाँ पे प्रेमिसेस लिख देता हूँ, प्रेमिसेस, और वैल्यू थी 95,420। उसके बाद हमारे पास शायद मोटर व्हीकल्स दिया हुआ था, मोटर व्हीकल्स की वैल्यू है 16,594, मोटर व्हीकल्स 16,594। ओहो, मैंने वैल्यू इधर ही लिख दी। अभी देखिए हमारे पास ये है फिक्स्ड एसेट। अब मैं इसको टोटल करना चाहूँ तो आप यहाँ पे अंडरलाइन करके, हालांकि देखिए मेरे पास एक ब्लॉक बचा है इधर, तो मैं इसको भी अंडरलाइन करके टोटल लिख सकता हूँ, लेकिन चले मैं लिख लेता हूँ। मैं इसको यहाँ पे टोटल कर देता हूँ इसका भी, ये आपके पास मैं यहाँ पे इसको कह देता हूँ टोटल फिक्स्ड एसेट्स। अब मैं यहाँ पे एक नीचे लिखूँगा टोटल एसेट्स, यानी कि अब मेरा जो टोटल एसेट्स होगा वो फिक्स्ड और करंट को जोड़ कर बनेगा, उन दोनों को जो मैं प्लस करूँगा वो आपका जो टोटल एसेट्स होगा। तो मैं यहाँ पे सिंपल दोनों को प्लस करके लिख देता हूँ।
तो ये जो आपकी वैल्यू आई है 1,68,383, ये आपके पास बेसिकली है आपका टोटल नंबर ऑफ एसेट्स। ठीक, तो इसी के साथ अब हम चलते हैं हमारी लाइबिलिटी वाले सेक्शन में। यहाँ पर आपके पास लाइबिलिटीज़ का एक होगा। अच्छा, यहाँ पर आप ना करंट लाइबिलिटीज़ और फिक्स लाइबिलिटीज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि करंट लाइबिलिटीज़ और उसमें इतना ज़्यादा ना, क्योंकि आपको इतने ज़्यादा लाइबिलिटीज़ में दी भी नहीं होती, या तो ज़्यादा से ज़्यादा क्रेडिटर दिया हुआ होगा, नोट्स पेबल दिए होंगे, तो उसमें अलग अलग करने की इतनी ज़रूरत पड़ती नहीं है। तो आप सिंपल लाइबिलिटीज़ लिख कर भी सारी लिख सकते हैं, इसमें कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। ठीक, तो अब मैं पहले इनको साइज़ बढ़ा देता हूँ, 12 कर देता हूँ सबका। ठीक, तो अब करंट लाइबिलिटीज़ के अंदर हम देख रहे थे हमें क्या दिया हुआ था, मोटर एक्सपेंस, क्रेडिटर्स दिया हुआ है सबसे पहले हमारे को लाइबिलिटी में, क्योंकि देखें क्रेडिट साइड पर कुछ ही चीज़ें दी हुई हैं। क्रेडिटर्स का वैल्यू है 16,524, तो मैं यहाँ पे क्रेडिटर्स 16,524, ये आपकी टोटल वैल्यू आ गई है लाइबिलिटीज़ की, जो कि और उसके अलावा हमारे पास कोई लाइबिलिटी गिवन नहीं है, वो कैपिटल था दूसरा, तो मैं इसको कह दूंगा टोटल लाइबिलिटीज़। उसके बाद आता है आपका कैपिटल। तो अब मैं यहाँ पे हेडिंग डाल लेता हूँ कैपिटल की, इसको भी मैं बोल्ड कर देता हूँ टोटल एसेट्स को। अच्छा, कैपिटल में आपके पास सबसे पहले जो नाम आता है वो आता है इनिशियल कैपिटल, यानी कि आपका जो इनिशियल कैपिटल जो दिया हुआ था वो कितना था। कैपिटल देखें हमारी यहाँ पे वैल्यू दी हुई है, ये दी हुई है 1,38,066, तो मैं ये लिख लेता हूँ 1,38,066। ये आपकी इनिशियल कैपिटल की वैल्यू हो गई। उसके बाद आपके पास एक होता है ड्राइंग। ड्राइंग यानी विड्रॉ, आप अपने कैपिटल से जो पैसे निकालते हैं अपने बिजनेस के लिए या पर्सनल यूज़ के लिए, कि आपने बिजनेस में पैसे डाले थे, आपको ज़रूरत पड़ी अपने पर्सनल काम के लिए, आपने वो निकाल लिए, तो ये आपके होते हैं ड्राइंग, इसको हम ड्राइंग कहते हैं। तो और उसकी वैल्यू हमें दी हुई है 8425, 8425 ये हमें वैल्यू दी हुई है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ड्राइंग। और इसको शो कराने का तरीका ऐसे है कि आप इसको सिंपल ब्रैकेट में लिख दें 8425, क्योंकि अकाउंटिंग में ब्रैकेट मीन्स माइनस। ये देखें मैंने यहाँ पे इसको ब्रैकेट में लिखा था तो इसने खुद ही खुद ही इसको माइनस कर दिया है, because इसमें ये एक्सेल है तो इसमें खुद से जो है वो अपने हिसाब से कर देता है। मैं इसको आपको समझाने के लिए अभी ब्रैकेट ही रखता हूँ।
ठीक। तो आप इस तरह शो करेंगे ना तो वो पढ़ने वाला समझ जाएगा कि यहाँ पे ये वैल्यू जो है डिडक्ट हो रही है, तो आपको अलग से बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक चीज़ और इसमें ऐड होती है जो आपका होता है नेट प्रॉफिट, यानी कि नेट इनकम जो आपका निकला होता है इनकम स्टेटमेंट से, वो चीज़ भी आपकी यहाँ पर आती है। तो आपका नेट इनकम हमारे को पिछले सवाल में क्या 7.1 पे क्या निकला था, 21,858। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ नेट प्रॉफिट और net income, whatever you want to say, 21,858। अगर आपको शो कराना है कि आप इस नेट प्रॉफिट का कर क्या रहे हैं, तो आप या तो इसके पीछे यहाँ पर लिख दें ऐड इस तरह, या तो आप इस तरह ऐड लिख दें कि आपको पता चले कि आप नेट प्रॉफिट को ऐड कर रहे हैं ऊपर वाली वैल्यू में, या फिर आप यहाँ पे सिंपल जैसे हम इनकम स्टेटमेंट में प्लस बनाते हैं इस तरह कर दें। तो अब हम इसको यहाँ पे हमारी सारे स्टेप्स कंप्लीट हो गए हैं, net profit, income, initial capital वगैरह। अब हमारा trial balance वगैरह में कुछ नहीं बचा। तो अब हमारा जो टोटल निकलेगा वो किस तरह निकलेगा कि मैं अपने इनिशियल कैपिटल और लाइबिलिटीज़ को ऐड करूँगा। सबसे पहले 16,524 प्लस 138,066, उसमें से मैंने सब्ट्रैक्ट करना है 8,425, 8,425 और उसमें प्लस करना है 21,858। तो ये आपके पास टोटल वैल्यू आई है 1,68,023 पाउंड। लेकिन ये दोनों इक्वल नहीं हुई है। एक सेकेंड, ये बैलेंस में हमेशा कुछ ना कुछ इशू आ जाता है। हमारी ये वैल्यू प्रेमिसेस की, ये वैल्यू मोटर व्हीकल की वैल्यू 16,594, 16, ओहो ये 594 था, मैंने इसको 954 लिख दिया है। तो वैल्यूज़ देख कर उतारिएगा, इसमें बहुत मसले आ जाते हैं। ये देखें अब आ गई इक्वल 1,68,023। टाइपो मिस्टेक था, मैंने एक डिजिट को आगे पीछे कर दिया। तो आप ये वैल्यूज़ जो है कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके लिखिएगा, क्योंकि बैलेंस शीट में कभी कभार इश्यूज आ जाते हैं टोटल में। तो मैं यहाँ पे इसको नाम दे देता हूँ टोटल लाइबिलिटीज़ एंड कैपिटल। ठीक, तो ये था हमारा बैलेंस शीट। होपफुली आपको समझ आ गया होगा। ये पैटर्न मुझे पर्सनली आसान लगता है, आप बुक के पीछे वाला भी चेक कर सकते हैं, अगर आपको वो आसान लगता है आप उसको अडॉप्ट कर सकते हैं। तो आपकी इस तरह दोनों साइड की वैल्यूज़ बैलेंस आएंगी, तो आप कह सकते हैं कि आपका बिजनेस जो है बिल्कुल अप टू डेट चल रहा है। और आपका एग्जाम का क्वेश्चन भी, मतलब अगर आपका बैलेंस आ गया है तो आपने मतलब सवाल बिल्कुल अच्छे से सॉल्व कर लिया है, क्योंकि आप ज़्यादातर कंबाइन होकर क्वेश्चन आता है कि पहले trial balance बोलते हैं बनाने के लिए, उसी trial balance का इनकम स्टेटमेंट बोलते हैं, उसी इनकम स्टेटमेंट का बैलेंस शीट बोलते हैं। तो जब ऐसे कंबाइन होकर सवाल आते हैं ना, तो कहीं पे बीच में वैल्यू कोई ना कोई रह जाती है। तो अगर आपको चेक करना है कि आपने सवाल सही किया है या नहीं, तो बैलेंस शीट अगर आपकी इक्वल आ जाती है तो मतलब पीछे का प्रोसीजर सारा सही है।
तो मैं आपको सवाल का ओवरव्यू दिखा देता हूँ। ये हमारी बैलेंस शीट है, ये तीन फार्मूला हमारे इनकम स्टेटमेंट के हैं जो मैंने आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। 7.1 अगर आपने इनकम स्टेटमेंट की नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन आपके पास आ रही होगी, आप जाके देख सकते हैं। तो ये हमारा सवाल था। मिलते हैं अब 8.2 में, जो कि ये वो भी बैलेंस शीट का सवाल है। इंशाल्लाह वो वीडियो भी जल्दी आएगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट कर दें ताकि जब वो वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको आ जाए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।